Hello friends, welcome to my SPD Online Study. दोस्तों दोस्तों देखिए यहाँ पे वोकैबुलरी का सिनोनिम्स का जो पार्ट नाइन एट है वो आज होगा। अगर पीछे वाला आप भी वोकैबुलरी सीरीज़ जो भी नहीं देखे हैं उसे जाकर देखिए और याद कीजिए। देखिए वोकैबुलरी सीरीज़ का ये पार्ट शायद नाइन है और पीछे वाला जो भी वोकैबुलरी सीरीज़ अगर आप नहीं देखे हैं तो उसे जाकर आप याद कर लीजिए। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं synonyms. Choose the best expression of the following word. जो भी वर्ड है उसका हम लोग को बेस्ट बेस्ट एक्सप्रेशन मतलब इसमें से उस सेम मीनिंग निकालना है, कौन सा है। तो चलिए हम लोग पहले देखते हैं इलास्टिक। इलास्टिक का क्या होगा? सॉलिड होगा, फ्लेक्सिबल होगा, एक्सपेंसिव होगा या एक्साइटिंग होगा। तो देखिए इलास्टिक मीन्स होता है फ्लेक्सिबल, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा बी, फ्लेक्सिबल। सॉलिड आपको पता है, एक्सपेंसिव मीन्स होता है कॉस्टली या प्रीसियस, कॉस्टली होगा या प्रीसियस होगा या समटुअस होगा। इसका एक और होता है S U M P T O U S, sumptuous होता है, एक्सपेंसिव का प्रीसियस होता है और कॉस्टली होता है। एक्साइटिंग का आपको पता है उत्तेजित होना। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इलास्टिक का हो गया। देखिए अभी वीडियो को पॉज कीजिए और खुद से आंसर फाइंड कीजिए। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं वैसिलेट। वैसिलेट का क्या होगा? वेवर होगा, नेवर होगा, क्वीवर होगा या क्वीर होगा। तो इसका हम लोग का जो आंसर होगा, देखिए वैसिलेट मीन्स होता है कांपना या संदेह करना, तो इसका आंसर जो होगा वो होगा हम लोग का वेवर। नेवर आपको पता है, और queer Q U double E R, queer means होता है strange, absurd, bizarre, peculiar means होता है। इसका क्वीर का होगा strange, S T R A N G, strange हो जाएगा, एब्जॉर्ड हो जाएगा, A B S U R D absurd, outlandish भी हो जाएगा, O U T L A N D I S, outlandish भी हो जाएगा। देखिए इसका मतलब क्वीर मीन्स बिजार भी हो जाएगा, B I Z A B I Z A double R E, bizarre means होता है भद्दा, मतलब queer, strange, absurd, outlandish, bizarre means होता है, ये सब मतलब होता है भद्दा। और क्वीवर मीन्स होता है, देखिए सबसे पहले हम वैसिलेट जान गए, वैसिलेट का हो गया वेवर। नेवर आपको पता है, क्वीर मीन्स होता है आपका strange, absurd, outlandish, bizarre, bizarre means भद्दा होता है मतलब, और क्वीवर मीन्स होता है तर्कस या कांपना, Q U I V E R, quiver means होता है तर्कस। तो इसका जो आंसर होगा वैसिलेट का होगा वेवर। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, नेक्स्ट है इम्पैकेबल। इम्पैकेबल मीन्स क्या होगा? इमोर्टल होगा, फेयर होगा, फॉल्टलेस होगा या क्रिमिनल होगा। तो देखिए इम्पैकेबल मीन्स होता है फॉल्टलेस यानी अस्पष्ट, परफेक्ट। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा फॉल्टलेस, यानी किसी में कोई फॉल्ट ना, स्पॉटलेस, उसमें कोई फॉल्ट ना हो, इसी को बोलते हैं इम्पैकेबल का होगा फॉल्टलेस। और इमोर्टल आपको पता है, फेयर भी पता है और क्रिमिनल आपको पता है। तो इसका जो आंसर होगा इम्पैकेबल का होगा फॉल्टलेस। फ्लॉलेस भी होता है इसका, F L A W L E double S, flawless भी होता है। तो इसका क्या होगा? फॉल्टलेस या फ्लॉलेस।
नेक्स्ट हम लोग देखते हैं twenty nine number synonyms. Impediment. Impediment means क्या होगा? क्लियर होगा, एलिमेंट होगा, इनकैपेबल होगा या ऑब्स्ट्रक्शन होगा। तो देखिए इम्पेडिमेंट मीन्स होता है बाधा, इसका ऑब्स्ट्रक्शन होगा, ऑब्स्ट्रक्शन मीन्स होता है बाधा, हिंड्रेंस होता है H I N D R A N C, hindrance means होता है भी बाधा। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा <clears throat> impediment का आपका जो आंसर होगा वो होगा डी, ऑब्स्ट्रक्शन। हिंड्रेंस भी हो जाएगा और ऑब्स्ट्रक्शन भी हो जाएगा। इम्पेडिमेंट मीन्स होता है बाधा। क्लियर आपको पता है, क्लियर एलिमेंट मीन्स होता है आपका, देखिए वैसा पर्सन जो सोचता है कि हम बीमार हैं उसे बोलते हैं एलिमेंट्स यानी बीमार, डिजीज। इनकैपेबल मतलब अयोग्य। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं thirty number advance. Advance means क्या होगा? रिड्यूस होगा, हाल्ट होगा, प्रोग्रेस होगा या एक्सटेंड होगा। तो देखिए एडवांस मीन्स क्या होगा? प्रोग्रेस। एडवांस मीन्स आपका हो जाएगा, इसका जो सिनोनिम्स होगा वो होगा प्रोग्रेस। हाल्ट मीन्स पता है स्टॉप, यानी छोटा स्टेशन के लिए, जैसे जहाँ छोटा स्टेशन का स्टॉपेज होता है उसको हाल्ट बोल दिया जाता है, H A L T stop, S T O P stop हो जाएगा। एक्सटेंड मीन्स क्या होता है? बढ़ाना। तो इसका जो आंसर होगा एडवांस का प्रोग्रेस आपका आंसर होगा, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा सी। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, देखिए एडवांस का हम लोग का हो गया प्रोग्रेस और एक्सटेंड हो गया, हाल्ट मीन्स स्टॉप हो गया, आपको पता है। रिड्यूस में, रिड्यूस मीन्स होता है कम करना। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, देखिए वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में देखना है कौन सा, मतलब आपको याद करना है। देखिए आपके लिए हिंदी भी लिखा गया है और इंग्लिश में। सोजर्न मीन्स क्या होता है? सोजर्न मीन्स होता है थोड़ी देर के लिए रुकना, stay for a short time. तो इसका जो होगा सोजर्न मीन्स होगा थोड़ी देर के लिए रुकना, stay for a short time. देखिए इसको आप बोलिए, बोलिएगा तो सबसे ज़्यादा आपको याद हो जाएगा और हमेशा के लिए याद हो जाएगा। तो सोजर्न का होगा थोड़ी देर के लिए रुकना, stay for a short time. Philanderer का क्या होगा? फिलेंडरर मीन्स होता है दिल फेंक, and a man who amuse himself by loving love making. तो फिलेंडर मीन्स हो गया दिल फेंक, a man who amuse himself by love making. Posthumous, देखिए पोस्थ्यूमस मीन्स क्या होगा? पोस्थ्यूमस मीन्स मरणोपरांत, रिसीव आफ्टर डेथ, यानी डेथ के बाद, डेथ के बाद जो भी हम लोग को प्राप्त होता है उसे बोलते हैं पोस्थ्यूमस, यानी मरणोपरांत। आप लोग सुने होंगे पोस्थ्यूमस मरणोपरांत के बारे में आप सुने होंगे, रिसीव्ड आफ्टर डेथ, या मरने के बाद जो भी हम लोग का मतलब जो भी अवार्ड दिया जाता है मरणोपरांत उसी को बोलते हैं पोस्थ्यूमस। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। देखिए फाइव हो गया है और फाइव इडियम फ्रेज भी आपका है। Recluse, recluse R E C L U S A, recluse means होता है एकांतवासी, इसका one who lives alone and avoids company.
तो इसका रिकॉल्स मीन्स होगा एकांतवासी जो अकेला होता है, one who lives alone and avoids company. तो इसका जो आंसर हो, आंसर बोल रहे हैं, यानी इसका जो होगा हिंदी एकांतवासी जो अकेला रहता है और अपने कंपनी को अवॉइड करता है उसे बोलते हैं रिकॉल्स। विंसिबल, विंसिबल मीन्स होता है जिसे जीता जा सके, that which can be conquered, conquered. Invincible means होता है जिसे जीता जा सके, that which can be conquered. Next हम लोग देखते हैं इडियम फ्रेज। देखिए आपको सारे याद करना है, बाई हुक और बाई क्रुक। बाई हुक और बाई क्रुक मीन्स होता है गलत या सही किसी भी ढंग से, बाई एनी मीन्स राइट और रॉन्ग। तो बाई हुक और बाई क्रुक का होगा बाई एनी मीन्स राइट और wrong. Get away with, get away with means बच निकलना, टू एस्केप। इसका जो होगा देखिए ये फिल इन द ब्लैंक्स में बहुत पूछे जाते हैं। Get away with, get away, away with means होता है बच निकलना, to escape. By hook और बाई क्रुक मीन्स होता है बाई एनी मीन्स राइट और रॉन्ग, गलत या सही किसी भी ढंग से। और get into a soup, get into hot water, ये दोनों का मतलब होता है झंझट में पड़ना, get into trouble. Get into a soup या गेट इनटू हॉट वाटर, दोनों का मतलब होता है झंझट में पड़ना, यानी संकट में पड़ना, इसको बोलते हैं गेट इनटू ट्रबल। देखिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। नहीं, यहाँ पे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन नहीं होगा। देखिए यहाँ पे इडियम फ्रेज कर लीजिएगा, यहाँ पे ये इडियम फ्रेज है, ये आपका इडियम फ्रेज है, इसको ये इडियम फ्रेज है, गलती से वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन टाइपिंग हो गया, लेकिन ये इडियम फ्रेज है। इसका होगा इन ए नॉट सेल, यानी संक्षेप में, in very brief form. In a nutshell का होगा संक्षेप में, in very brief form. Keep one's word का होगा प्रतिज्ञा पूरी करना, टू कीप वंस प्रॉमिस, अपना प्रॉमिस पूरा करना, to keep one's promise. Keep one's word का होगा प्रतिज्ञा पूरी करना, to keep one's promise. Put in cold storage का होता है काम को लंबित कर देना, to keep a work pending, अपने वर्क को पेंडिंग में डाल देना, उसी को बोलते हैं पुट इन कोल्ड स्टोरेज, काम को लंबित कर देना, to keep a work pending. Keep one's word का होगा प्रतिज्ञा पूरी करना, टू कीप वंस प्रॉमिस, और इन ए नॉट सेल का होगा in very brief form. Next हम लोग देखते हैं, देखिए choose the correctly spelled word, हम लोग को स्पेल्ड वर्ड देखना है कौन सा। देखिए हम लोग का इसमें choose the correctly spelled word, जो वर्ड सही है उसे हम लोग को फाइंड करना है। तो देखिए इसमें से कौन सा सही है, आप ही वीडियो को पॉज कीजिए और खुद से फाइंड कीजिए। Aesthetic, A E S T H E T I C, aesthetic आपका जो करेक्ट होगा वो होगा आपका ए नंबर। बी गलत है, सी भी गलत है और डी भी गलत है। इसका जो सही है वो एस्थेटिक है, ए। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, देखिए नेक्स्ट है ये भी, इसमें भी आपको स्पेल्ड वर्ड फाइंड करना है, यानी कौन सा वर्ड सही है। तो देखिए सुपरिटेंडेंट का होगा S U P E R I N T E N D E N T होता है superintendent. S U P, S U P E R I N T E N D E N T. देखिए यहाँ पे सुपरिटेंडेंट का स्पेलिंग यहाँ पे गलत लिखा गया है, यहाँ पे बी नंबर करेक्ट होगा कब, जब S U P E R I N D E N T E N D E N T superintendent. देखिए S U P E R I N T E N D E N T superintendent का स्पेलिंग आपका जो होगा वो होगा बी होगा। तो सुपरिटेंडेंट का देखिए S U P E R I N T E N D E, यहाँ पे एन छूट गया है। सुपरिटेंडेंट का जो सही होगा इसको करेक्ट कर लीजिएगा। सुपरिटेंडेंट का आपका जो आंसर है वो होगा B, S U P E R I N T E N D E N T. Next हम लोग देखते हैं ब्यूरोक्रेसी। ब्यूरोक्रेसी का क्या होगा, choose the correctly spelled word, इसमें भी बताना है कौन सा वर्ड कल सही है। तो ब्यूरोक्रेसी का होगा B U R E A U C R A C Y. Bureaucracy का आपका जो आंसर है वो होगा B, B U R E A U C R A C Y, bureaucracy. Next हम लोग देखते हैं हजार्डस। हजार्डस का क्या होगा, H A Z A R D O U S. Hazardous का आपका जो आंसर होगा वो होगा A, H A Z A R D O U S, hazardous का इसका आंसर जो होगा वो होगा A, H A Z A R D O U S, hazardous. Next हम लोग देखेंगे select the appropriate word of the given word. इसमें से बताना है कौन सा वर्ड करेक्ट, इसमें मतलब भर देंगे, मतलब चूज करना है इसमें से कौन सा करेक्ट वर्ड होगा। The flash of the torch dash a cobra. The flash of the torch reveal the cobra. Reveal means होता है उजागर करना, यानी किसी की पहचान करना। तो the flash of the torch reveal a cobra, यानी टॉर्च का जो फ्लैश था वो कोबरा को क्या किया, पता लगाया। तो रिवील इसका हो जाएगा the flash of the torch reveal a cobra. Torch का देखिए स्पेलिंग आपका टॉर्च का T R O C H नहीं होगा, T O R C H. इसमें भी बहुत सारे कन्फ्यूजन हो जाते हैं। टॉर्च हम लोग बोलते हैं T R O C H torch लिख देंगे, लेकिन इसका जो सही है वो होगा T O R C H torch. Next हम लोग देखेंगे, देखिए आपका इसमें दो वर्ड है, अप्रेज और apprise. Word of often confuse and misuse. देखिए यहाँ पे जो वर्ड है अप्रेज और अप्राइज, अप्रेज मीन्स होता है मूल्यांकन करना और अप्राइज मीन्स होता है सूचित करना। Assess the quality value of inform, value of या अप्राइज मीन्स होता है इन्फॉर्म करना। तो देखिए यहाँ पे हम लोग को इसमें से करेक्ट कौन सा भरना है, कौन सा करेक्ट होगा, उससे दोनों इस, जो भी है इसमें भरना है। तो an employer should dash the ability of his employ. तो बोला इसमें से दोनों में से क्या होगा, अप्राइज होगा या अप्राइज होगा। तो an employer should appraise the ability of his employ, यानी एम्प्लॉयर को क्या करना चाहिए, अपने एम्प्लॉय जो भी उसका एम्प्लॉय है, कर्मचारी है, उसके एबिलिटी को मूल्यांकन करना चाहिए। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ये अप्रेज होगा, A double P R A I S E, यहाँ पे A double P R A I S E appraise होगा। सेकेंड हम लोग देखते हैं we had an expert dash the house before we bought it. मतलब हो रहा है कि हम लोग को घर खरीदने से पहले जो भी एक्सपर्ट है उसे क्या करना है, अप्रेज यानी मूल्यांकन कराना है कि हाउस सही है या गलत है, यानी उसके बारे में जानना है कि मतलब ये घर सही है कि गलत है। We had an expert appraise the house before we bought it. Next हम लोग देखते हैं इसका जो तो A double P R A I S E appraise हो जाएगा इसमें भी। नेक्स्ट हम देखते हैं she came in to dash me to my presence was required. She came in to apprise हो जाएगा, A double P R I S E apprise. She came in to apprise me that my presence was required. वो आई और मुझे इन्फॉर्म की कि तुम्हारा प्रेजेंट वहाँ पर ज़रूरी था। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा A double P R I S E. She came in to apprise me that my presence was required. Next देखिए, next she walk around the side of the house to dash the damage. तो इसमें से चूज करना है कौन सा करेक्ट होगा, अप्रेज होगा या अप्राइज होगा। तो she walk around the side of the house to appraise the damage, यानी वो घर के किनारे चारों तरफ घूम रही थी, इसलिए वो दे, देखना चाहती थी कि कहाँ पर डैमेज है, डैमेज का मूल्यांकन करना करती कर रही थी, इसलिए इसका जो इसमें जो फील होगा यहाँ A double P R A I appraise हो जाएगा। यानी वो घर के चारों तरफ डैमेज का मूल्यांकन करने के लिए जो भी मतलब डैमेज था उसका मूल्यांकन करने के लिए चारों तरफ क्या कर रही थी, वॉक कर रही थी। देखते हैं five number, an employers in an employer should dash the ability of his man. देखिए ये पिछले वाला क्वेश्चन रिपीट हो गया, an employer should appraise the ability of his man. अपने आदमी का क्या करना चाहिए, मूल्यांकन करना चाहिए। तो an employer should appraise the ability of his man. Next हम देखते हैं I need to speak to my professor and dash him of the change. तो I need to speak to my professor and इसका हो जाएगा अप्राइज। अप्राइज मीन्स आपको पता है इन्फॉर्म करना होता है। तो I need to speak to my professor, मुझे प्रोफेसर से बात करने की आवश्यकता है, and inform him of the change, और बदलाव के बारे में उन, उन्हें इन्फॉर्म करना है, यानी अप्राइज करना है। A double P R I S E apprise होगा। और यहाँ पे an employer should A double P R A I S E appraise हो जाएगा। तो देखिए आपका सारे जो जो इंपॉर्टेंट वर्ड है जो अक्सर हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं वो दोनों आपका कराया जा रहा है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, देखिए अरेंज द गिवन सेंटेंस, जो भी सेंटेंस दिया उसको अरेंज करना है। The transition from school to college meet it so one must is demanding without expectation. देखिए आपको प्रैक्टिस करने से यही आएगा। तो इसका जो आंसर होगा पहले आप वीडियो को पॉज कीजिए और खुद से देखिए कौन सा सही होगा। The transition from school to college is demanding, देखिए पहले होगा पी, देखिए आपका जो पहले होगा बी होगा, the transition from the school, the transition from school to college is demanding, so one must meet it without expectation. तो इसका जो सही होगा वो होगा बी। आपका जो होगा इसमें करेक्ट होगा वो होगा B, the transition from school to college is demanding. The transition from school to college, देखिए स्कूल टू कॉलेज, फ्रॉम के बाद स्कूल टू कॉलेज और इसके बाद वर्ब आया है is demanding, auxiliary verb, उसके बाद मेन वर्ब, उसके बाद एक्सुलरी वर्ब दोनों आया, उसके बाद meet it, so so one must meet it without expectation. तो इसका जो करेक्ट होगा वो होगा बी। देखिए अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए, जिससे कि जब भी वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। चलिए इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।